क्वेश्चन नंबर वन देखिएगा। अच्छा, कई लोगों का ये कहना है आपने हिंदी पेडागॉजी में स्टीफन स्टेफन क्रैशन नहीं दिया और बिक्स नहीं दिया, काल्प नहीं दिया, तो वो इंग्लिश के मेन टॉपिक हैं, वो हिंदी में इस बार पूछ लिए गए हैं। तो आपको इसीलिए तो सारे नोट्स पढ़ने हैं। इवन आप केवीएस के लिए भी जा रहे हैं तब भी वो नोट्स इतने ही महत्वपूर्ण हैं, आप डी प्लस बी के लिए जा रहे हैं तब भी वो नोट्स पढ़ के जाने हैं, क्योंकि उतना तो आता ही आता है हर जगह। तो अगर आपको बिक्स इंग्लिश पेडागॉजी में दिया है तो इसीलिए सारे सब्जेक्ट के नोट्स पढ़ने हैं, ताकि एक चीज अगर किसी सब्जेक्ट में मान लीजिए बिक्स का जो महत्व है वो इंग्लिश में ज्यादा है तो हम उसको इंग्लिश में पढ़ लेंगे ना, फिर वो हिंदी में आ जाए तो भी सॉल्व कर पाएंगे आंसर या क्वेश्चन आंसर दे पाएंगे। चलिए बहुत बढ़िया, नाइनटी एटी नाइन परसेंट फटाफट से शुरू करते हैं। अब थर्टी क्वेश्चंस तक रुकेंगे नहीं, है ना। एक बार आ जाइए फिर हम आगे बात करेंगे। जवाब दीजिए इसका। देखिएगा 86% लोग ए ऑप्शन कह रहे हैं। एक्चुअली बिना वॉच के मेरा मन नहीं लगता बचपन से ही। देखिएगा एक बार फटाफट से बताइएगा। 85 हो गए, अब परसेंटेज कम होती जा रही है ये ऑप्शन वालों की, जबकि ऐसा आंख बंद करके उत्तर देने वाला प्रश्न है। अगर आपने वो अपने नोट्स भी पढ़े हैं CDP वाले तो भी लिखा हुआ है साफ साफ उसमें। Which stage of development is characterized by lot of hormonal changes and an active search for identity? दोनों ही word lot of hormonal changes यानी विकास के किस चरण में बहुत से हार्मोन या हार्मोन संबंधी परिवर्तन होते हैं तथा अपनी पहचान की सक्रिय खोज पर बल होता है। यहां पे दो वर्ड हैं, उनको ध्यान दीजिएगा। दो वर्ड्स कौन से हैं? जो टू वर्ड्स हैं वो हैं आपके, एक मिनट रुकना यार, जो टू वर्ड्स हैं वो है, एक तो है hormonal changes, lot of hormonal changes, hormonal changes, इससे एक व्यक्ति आपको याद आ रहे होंगे। दूसरा वर्ड है यहां सर्च फॉर आइडेंटिटी, यानी उसको हम कहेंगे आइडेंटिटी क्राइसिस, पहचान का संकट। ठीक है, अगर ये टू द पॉइंट भी पूछता तब भी आपको पता होता आइडेंटिटी क्राइसिस की बात किसने की है, एरिक एरिक्सन, एरिक एरिक्सन। ठीक, तो ये एरिक्सन ने आइडेंटिटी क्राइसिस की बात की है किशोरावस्था के बारे में, 12 से 18 या डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग 10 से 19 वर्ष। ठीक, कि व्यक्ति को पता नहीं कि मैं हूं कौन, मैं क्या करूंगा जीवन में, मैं किस तरफ जाऊंगा, मेरी पहचान क्या है, मैं बच्चा हूं कि बड़ा हूं, वो बीच में कहीं है ना तो वो अडल्ट है ना वो बच्चा रह चुका है, अब वो एडोलेसेंस में है, किशोरावस्था में है, बीच की स्थिति हो गई। हार्मोनल चेंजेस की जब हम बात कर रहे हैं, चेंजेस की बात कर रहे हैं, तो एक व्यक्ति है, उन्होंने कहा है ये पीरियड है स्ट्रेस एंड स्टॉर्म का, यानी तनाव एवं तूफान की अवस्था है किशोरावस्था। किसने कहा है? स्टैनली हॉल ने। हॉल कह रहे हैं कि भैया स्टॉर्म की अवस्था है, एडोलेसेंस नाम की इनकी एक पुस्तक भी है, अमेरिकी थे स्टैनली हॉल।
अमेरिकी मनोवैज्ञानिक हैं, ठीक है। इन्होंने काफी रिसर्च की है किशोरावस्था पे, यानी तनाव एवं तूफान। कैसा तनाव कैसा तूफान, इतने सारे भर भर के विस्फोट हो रहा है चेंजेस का, चाहे वो हार्मोनल हो, फिजिकल चेंजेस हो, इमोशनल चेंजेस हो, भर भर के। तो बच्चे चिड़चिड़े रहते हैं, फ्रस्ट्रेशन, अग्रेशन, हीरो वर्शिप की एज है, ट्रांजिशनल पीरियड इसको हम कहते हैं, ब्रिज पीरियड इसको हम कहते हैं। इसके कितने सारे नाम हैं। जो आपके दो डिसऑर्डर हैं, एनोरेक्सिया नर्वोसा और बिंज ईटिंग का एक डिसऑर्डर है आपका बुलीमिया, उसमें बच्चे खाना छोड़ देंगे। अभी हम मैराथन में इस पे ज्यादा चर्चा करेंगे। तो एनोरेक्सिया में क्या लड़कियां खाना छोड़ देती हैं, उनको लगता है कि वो मोटी हो रही हैं, जबकि वो होने नहीं होती। बुलीमिया में इतना ज्यादा खा लेते हैं कि उल्टी करने वाली स्थिति आ जाती है। तो इस तरह की बहुत सारी चीजें। और पियाजे के अकॉर्डिंग इस स्टेज में क्या आता है आपका एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, अमूर्त चिंतन। तो इस पे तो एक क्वेश्चन फिक्स आता ही है, कभी ब्रिज पीरियड कहेगा, कभी ट्रांजिशनल पीरियड कहेगा, एडोलेसेंस, ठीक है जी। स्प्रिंग सीजन भी कह देते हैं इसको, किशोरावस्था 12 से 18, टीनेज जिसको हम कह रहे हैं, बहुत ही मुश्किल और क्रिटिकल काल, काल है ये जीवन का, ठीक है जी। डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो जो एडोलेसेंस की एज है वो है 10 से 19 वर्ष, 10 to 19 years of age. Clear है बात। इन्फेंसी में तो दूध पिएगा, मस्त रहेगा जन्म से 2 वर्ष तक। अर्ली चाइल्डहुड 2 से 6 स्कूल जाएगा, कौन सी आइडेंटिटी, कैसी आइडेंटिटी, खिलौने दे दो, घूमने को दे दो, मजे हैं, खुश हैं। मिडिल चाइल्डहुड अगेन 5 से 11, 8 से 11 के बीच की स्थिति है, तो ये भी वो वाला समय नहीं है अभी, अभी यहाँ पे भी स्कूल में ही खुश है वो। तो एडोलेसेंस यानी किशोरावस्था इज द राइट आंसर. आगे बढ़ेंगे, ये ऐसा क्वेश्चन है जिसमें 90% से ऊपर के सही उत्तर होने चाहिए थे। अब आपका एक प्यारा फेवरेट टाइप है क्वेश्चंस का जो इस बार ही इंट्रोड्यूस हुआ है सीटेट में, वो है कि एक स्टेटमेंट है, असर्शन यानी एक कथन दिया हुआ है और उसका कारण यानी तर्क दिया हुआ है आर। पहचानिए, दोनों सही हैं, दोनों गलत हैं, एक सही है, रीजन सही है, क्या सही है जानिए। बहुत ही बढ़िया। शिक्षा क्या कह रही है, शिक्षा कह रही है मैम आप लल्लन टॉप न्यूज पर बहुत ही लल्लन टॉप लग रही थी, आपका आंसर देने का तरीका बहुत ही लाजवाब है। अच्छा, आंसू आ गए मेरे, thank you so much for the appreciation. तारीफ किसको बुरी लगती है सरकार, और अगर जेन्युइन हो तो क्या ही बात है। देखिएगा, आप लोगों ने भी बहुत प्यारे प्यारे कमेंट्स किए, मैं आज पढ़ रही थी। डी ऑप्शन 73% लोग डी ऑप्शन कह रहे हैं। असर्शन यानी कथन क्या है, language development takes place only during infancy and hence adequate stimulation should be given only till infancy. यानी कथन कहता है कि भाषा विकास केवल शैशवावस्था के दौरान होता है, यानी जन्म से 2 वर्ष के दौरान होता है, और इसलिए केवल शैशवावस्था तक ही उपयुक्त उद्दीपन प्रदान करने की जरूरत है। यानी बच्चे से जितनी भी बात करनी है, जितनी भी उसको भाषा सिखानी है, सब सिखा दो जन्म से 2 वर्ष के अंदर ही, क्योंकि उसके बाद भाषा विकास रुक जाएगा। ये हुई इलॉजिकल बात, इसमें कोई भी तर्क नहीं है, क्योंकि जन्म से 2 वर्ष में तो बच्चा बेचारा टू वर्ड स्टेज पे पहुंचता है, जब वो 2 शब्दों को जोड़ करके बोलना सीख जाए।
समझ पा रहे हो बात को? तो ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि इन्फेंसी में जितनी लैंग्वेज का डेवलपमेंट होना था हो गया और फिर खत्म, तो ये तो गलत बात हुई। हाँ बहुत बढ़िया नवल, पढ़ लो पढ़, ठीक है। तो डी ऑप्शन आप लोग कह रहे हैं, चलिए समझते हैं रीजन क्या है। Negative environment during early years do not have any long term consequences, यानी अगर शुरुआती वर्षों में हम नकारात्मक वातावरण दें बच्चे को तो उसका कोई फर्क नहीं पड़ता। भाई ये अर्ली डेवलपमेंट और लेटर का क्या है, कॉन्फ्लिक्ट है, बहस है, जैसे नेचर वर्सेस नर्चर की होती है। अगर शुरुआती सालों में सही एनवायरनमेंट नहीं मिला, सही से खाना नहीं मिला, नेगेटिवली आप बच्चे को अब्यूज कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी तरह का है, मेंटली फिजिकली व्हाटएवर, तो ये जीवन भर उसको प्रताड़ित करता रहेगा, पूरे जीवन। तो इसको बदला नहीं जा सकता। इनिशियल ईयर्स बहुत ही क्रिटिकल और सेंसिटिव पीरियड है। मान लीजिए बचपन में चोट लग गई, माँ बाप ने ध्यान तो दिया नहीं, एनवायरमेंट ही ऐसा है, गिर गया बच्चा, जीवन भर के लिए हो गई चीजें। आप माल न्यूट्रिशन का शिकार हो गया, मान लीजिए कुपोषण का शिकार हो गया, कैसे उसको रिवर्स करोगे? तो ये बात तो बिल्कुल ही गलत हो गई। और इसके साथ साथ ये बात भी गलत है कि सिर्फ इन्फेंसी, जबकि सबसे तेजी से भाषा का विकास अर्ली चाइल्डहुड में हो रहा है, फिर उसके बाद भी जीवन पर्यंत आप सीखते रहते हैं। तो आंसर क्या होगा? दोनों ही बातें गलत हैं। Both A and R are true नहीं, ट्रू नहीं, ए इज ट्रू नहीं, ए भी ट्रू नहीं है, both A and R are false. 74% लोग ही इसका सही उत्तर दे पा रहे हैं। इससे आसान क्वेश्चन और क्या बनेगा, बस थोड़ा सा लेंदी बना दिया और आप डर गए, है ना। आपने घबराना नहीं है, समझ गए। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं और uh, समझते हैं क्या कहानी है। Both A and R are false. Language की जब भी बात आएगी, अभी देना मत एक मिनट पोल, लैंग्वेज की जब भी बात आएगी तो एक बात हम दिमाग में रखेंगे। <clears throat> चलो छोड़ो ये अभी उसके लिए बचाते हैं, मैराथन के लिए, परसों के लिए। मैं नोट्स में बता चुकी हूँ कि कितनी एज में कितने वर्ड सीखता है, वन वर्ड स्टेज कब है, टू वर्ड स्टेज कब है। फटाफट से देखिएगा और जवाब दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री बोल दीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है which of the following statements about development are correct, यानी विकास के विषय में, विकास के बारे में जो डेवलपमेंट की प्रोसेस है उसके बारे में कौन सी एक बात सही है। फटाफट से बताइएगा, फिर हम आगे बढ़ेंगे। बहुत सारा प्यार आपके लिए, सेहर कह रही हैं मेरी तरफ से भी जी, कीप शाइनिंग। अरे बिल्कुल आप लोग बढ़िया से सीखें, बस इतने में खुश हैं। देखिए डी ऑप्शन कह रहे हैं फिफ्टी, सी ऑप्शन पे आ गए अब आप फिफ्टी वन परसेंट लोग। चार स्टेटमेंट हैं और चारों का कॉम्बिनेशन देखना है कौन सा सही है। There are individual differences in the rate of development, यानी विकास की गति में, दर में व्यक्तिगत विभिन्नताएं पाई जाती हैं। दो बच्चे हैं, चार साल के हैं, क्या दोनों में दोनों की भाषा बोलने की क्षमता एक जैसी होगी? दोनों की सीखने की जो क्षमता है या दर है दोनों, हो सकता है कोई देर में सीखे, हो सकता है कोई जल्दी सीख जाए, हो सकता है किसी की हाइट जल्दी बढ़ गई दूसरे को थोड़ा सा और टाइम लग जाए, है ना। कोई बच्चा नौ महीने में चलना या खड़े होना सीख गया, दूसरा बच्चा है उसको दो साल लग गए। तो ये क्या है, इंडिविजुअल डिफरेंसेस हैं, व्यक्तिगत विभिन्नताएं हैं जिसमें हेरिडिटी और एनवायरमेंटल फैक्टर्स रोल प्ले करते हैं। बात एकदम सही है कि रेट इज डिफरेंट, डेवलपमेंट का सीक्वेंस सेम है, स्टेजेस सेम है पूरी दुनिया में, यूनिवर्सल है, लेकिन रेट अलग है, अलग अलग बच्चों में इंडिविजुअल डिफरेंसेस पाया जाएगा।
Cognitive development is determined solely by genetics, यानी संज्ञानात्मक विकास, यानी आपकी मानसिक क्षमताओं का विकास, आपके सोचने, समझने, तर्क करने, यानी thinking, reasoning, imagination, problem solving, decision making, perception, memory, जितनी भी चीजें दिमाग से जुड़ी हुई हैं वो सिर्फ जेनेटिक्स की वजह से होती हैं। उनका विकास जो है, जिसकी बात पियाजे भी कर रहे हैं, नहीं सिर्फ जेनेटिक्स की वजह से नहीं होती, एनवायरमेंट का, पर्यावरण का भी बराबर का रोल है, या एटलीस्ट रोल तो है ही। सी ऑप्शन है या थर्ड पॉइंट है, development follows a predictable pattern. ये बात बिल्कुल सही है कि एक अनुमान, पूर्व पूर्व निर्धारित क्रम होता है डेवलपमेंट का। ऐसा नहीं होगा कि आप आज छह महीने के हैं और कल आप अचानक से एक किशोर की तरह बात करने लग जाएंगे, यानी एडोलेसेंस में चले जाएंगे। प्रेडिक्टेबल पैटर्न है। ऐसा नहीं हो सकता आज आपने घिसट के चलना सीखा है, क्रॉल करना सीखा है, कल आप दौड़ने लग जाएंगे। पहले क्रॉल करके सीख, क्रॉल करना सीखा है, घिस घिस के चलना सीखा है, जमीन पे रगड़ रगड़ के, उसके बाद आप खड़े होना सीखेंगे, फिर कहीं चलना सीखेंगे, गिरेंगे पड़ेंगे और फिर दौड़ना सीखेंगे। तो एक पैटर्न है, एक प्रेडिक्टेबल पैटर्न है। ऐसा नहीं है अचानक से कुछ नहीं हो रहा, रैंडम चेंजेस नहीं आते, ठीक है ना। तो अगर हम बात करें, हाँ कल ले लेंगे मैथ्स पेडागॉजी का एक सेशन, डोंट वरी। कल अगर हम बात करते हैं फोर्थ पॉइंट की, ये कहता है all domains of development are inter related, यानी विकास के सभी पक्ष, फिजिकल, चार पक्ष होते हैं मुख्य रूप से, PCSE, physical, cognitive, social और इमोशनल, यानी शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक और सांवेगिक। चारों क्या है, इंटर रिलेटेड है। दिल पे चोट लगेगी, दिमाग तीन दिन तक काम नहीं करेगा, एक हफ्ते तक खाना नहीं खाते लोग, ब्रेकअप हो जाता है। क्यों? इमोशनल डेवलपमेंट संज्ञान को भी प्रभावित कर रहा है, शरीर को भी प्रभावित करेगा, सब आपस में जुड़े हुए हैं। क्या हुआ, तुम भी नहीं खाती हो खाना, हैं? हंस रही हो बैठ के? देखो एक बार, देयर आर इंडिविजुअल डिफरेंसेस, ये बात बिल्कुल सही है, ये गलत है सेकंड वाला पॉइंट, बाकी सारे सही हैं। तो फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ, यानी सी ऑप्शन, फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ, बिल्कुल सही बात है। C option is the right answer, कोई भी इसमें दोहराए नहीं है, क्योंकि सेकंड गलत है ना। कॉग्निटिव डेवलपमेंट सिर्फ हेरिडिटी से हो रहा है नहीं, एनवायरनमेंट का भी तो रोल है। आप स्कूल जा रहे हैं, आप अपना तर्क को बेहतर बना रहे हैं, डिस्कशन कर रहे हैं, तो दिमाग थोड़ी सिर्फ जेनेटिक्स से डेवलप हो जाएगा, यूज भी तो करोगे उसे कहीं। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा। <clears throat> बाल मनोविज्ञान की देवी हैं आप, आंसू आ जाएंगे मेरे, ऐसी इतनी तारीफ मत करो यार, अब तो हम भी होशियार हो गए। अंजलि ऐसा कुछ कुछ कह रही हैं, धन्यवाद अंजलि। देखिएगा फटाफट से जवाब दीजिएगा, एक्स्ट्रा बातें थोड़ी सी कम करेंगे, पहले क्वेश्चंस आधा तो एटलीस्ट पंद्रह क्वेश्चन सॉल्व कर लो, फिर फालतू बातें थोड़ी थोड़ी बीच में कर लेंगे, है ना। अभी समझ लो एक बार, इसको टेस्ट की तरह ही दे लो। क्वेश्चन नंबर फोर की अगर हम बात करें तो ये कहता है मैथमेटिकल क्वेश्चंस, यानी गणितीय प्रश्न, गणित के प्रश्न इन्वॉल्विंग एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन होगा, ये एक्सपीरियंस नहीं होगा, एक्सप्रेशन होगा, ठीक है। इन्वॉल्विंग एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, जो आपके बीजगणितीय वो नहीं होते two x plus three x plus seven x y whatever it is, इस तरह के एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन आप सॉल्व कर रहे हैं, इस तरह के क्वेश्चन आपके सामने हैं। And concern with hypothetical situations, मान लो कि ये एक्स है, मान लो कि वो वाई थी, ये क्या है, हाइपोथेटिकल सिनेरियो है, है नहीं वहां। एलिमेंट्री करिकुलम में ये चीजें होती हैं। This is based on the idea that adolescents, यानी किशोर या किशोरी जो हैं, 12 से 18 वर्ष के लोग जो हैं, वैसे पियाजे तो कह रहे हैं 11 से 15 तक ही हो जाएगा development, are capable of performing what, अमूर्त चिंतन। जैसे ही हाइपोथेटिकल सिचुएशन या एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग की बात आएगी, आप समझ जाएंगे फॉर्मल ऑपरेशनल, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था पियाजे की लास्ट स्टेज है एसपीसीएफ में, और 11 से 15 वर्ष तक विकास हो, हो जाता है अमूर्त चिंतन का। अगर मूर्त चिंतन लिखा होता, कॉन्क्रीट थिंकिंग लिखी होती, यानी ये बॉटल है सामने, मानना नहीं है, बॉटल है सामने, तो ये कॉन्क्रीट थिंकिंग हो जाती है। कॉन्क्रीट है जिसको छुआ जा सकता है, टच और फील किया जा सकता है। जब मानने की बात हो रही है कि मान लो एक्स है, वाई है, टू एक्स है, ये है, वो है, तो वहां हाइपोथेटिकल सिचुएशन है, परिकल्पना करनी पड़ेगी, अमूर्त चिंतन करना पड़ेगा, जो सामने नहीं है उसके बारे में भी सोचना पड़ेगा। ठीक है जी। बी ऑप्शन है manipulative operations with concrete materials, ये कॉन्क्रीट ऑपरेशनल 7 से 11 वर्ष में यूज करने चाहिए। सीरिएशन टास्क, ये भी 7 से 11 की बात है। क्लासिफिकेशन, ये तीनों ही चीजें 7 से 11 में आती हैं। तो A option is the only right answer over here. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 5 पर। क्या कहता है प्रश्न 5, बताइएगा एक बार। यार इतनी गर्मी क्यों लग रही है, फटाफट से बताइएगा तभी हम जाकर के बढ़ेंगे आगे। क्रेवल टेस्ट ऐप पर टेस्ट क्यों नहीं शो हो रहा, बता देंगे क्यों नहीं शो हो रहा, अभी तो आप जवाब दे दीजिए बस क्वेश्चन नंबर 5 का। <clears throat> बताइए सरकार। <clears throat> 68% लोग ए कह रहे हैं। चलिए समझते हैं, फटाफट से समझते हैं। देखिएगा 65% लोग ए कह रहे हैं। अकॉर्डिंग टू जीन पियाजे, यानी पियाजे की अगर हम माने तो which of the following are the four factors, ये हम जमानों से डिस्कस करते जा रहे हैं, जब पेपर में आते भी नहीं थे तब से भी, क्योंकि एक बार बहुत जमानों पहले आया था एक क्वेश्चन इससे रिलेटेड। तो चार तत्व विकास को प्रभावित करने वाले पियाजे के अनुसार, आपको तो याद ही होगा, M E S E, M E S E, ये चार तत्व हैं। ये स्टेजेस की बात नहीं हो रही है, पियाजे की चार स्टेजेस अलग हैं, वो एस पी सी एफ हैं और ये एलिमेंट्स हैं। M for maturation, A for activity जिसको एक्सपीरियंस भी कह सकते हैं, सोशल एक्सपीरियंस एस फॉर और इक्विलिब्रेशन। ये चार क्या हैं, इन पे चर्चा करेंगे प्रॉपर मैराथन में। परिपक्वता, क्रियाशीलता, सामाजिक अनुभव और संतुलनता। इसमें लैंग्वेज शामिल नहीं है इन चार एलिमेंट्स में, तो लैंग्वेज या कल्चर की बात वो नहीं कर रहे हैं। पॉजिटिव नेगेटिव रीइंफोर्समेंट की बात, पनिशमेंट की बात ना पियाजे करेंगे ना वाइगोत्स्की करेंगे। ऑब्जर्वेशन, अटेंशन, रिटेंशन में भी नहीं। तो A option is the right answer. इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। ये जो फोर एलिमेंट्स हैं, देखिए एक है पियाजे की चार stages, four stages given by Jean पियाजे, वो है एस पी सी एफ, यानी कि Sensory motor, pre operational, concrete operational, formal operational. ठीक है, ये हुई चार स्टेजेस। अगर हम फोर एलिमेंट्स की बात करें, तत्व कौन से शामिल हैं बच्चे के विकास में पियाजे के अनुसार, वो तो अवस्थाएं हो गई, कितनी, जन्म से ग्यारह पंद्रह वर्ष तक। फोर एलिमेंट्स में एम ई एस ई शामिल है। इसको ये निमोनिक है दोनों को ही याद रखने के, इनको याद रख लीजिएगा। एम ई एस ई, ये क्या कहानी है? मैचुरेशन परिपक्वता, एक्सपीरियंस यानी बच्चा एक्टिविटी करके सीखेगा, और एज के साथ यानी परिपक्वता, इसको जेनेटिक्स भी कह सकते हो कि पियाजे कह रहे हैं कि हेरिडिटी इंपॉर्टेंट है, मैचुरेशन एज के साथ आएगी। एक्सपीरियंस यानी अनुभव यानी एक्टिविटी यानी सक्रिय गतिविधि करके सीखेगा, सोशल इंटरेक्शन से भी सीखेगा या सोशल एक्सपीरियंस से। और ये तो है ही इक्विलिब्रियम। ये इक्विलिब्रेशन क्या है, इसी में अडेप्टेशन और ऑर्गेनाइजेशन आता है, उस अडेप्टेशन के अंदर एसिमिलेशन और एकोमोडेशन आता है। तो ये कहानी है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, थोड़े लेंदी हैं बट इजी क्वेश्चंस हैं, तो ऐसा नहीं होगा अगर आपने टॉपिक्स पढ़े हैं, सिलेबस पढ़ा है, नोट्स पढ़े हैं और आप ना सॉल्व कर पाए। बहुत घुमा के नहीं है क्वेश्चंस, सीधे हैं आज के सेशन में। लाइक एंड शेयर एवरीवन। अच्छा, कोई कह रहा है गुस्से में, वो भी कमेंट्स में, हाँ भाई ऐसे भूल मत जाया करो, कई लोगों को नींद नहीं आती है देख के। <clears throat> बहुत बढ़िया आदित्य, क्या कह रहे हो भाई? ख्वाहिश बन गई है मैम अच्छे मार्क्स लेकर आऊँ आपसे पढ़ के। बिल्कुल ख्वाहिश नहीं, हो जाएगा ये तो, don't worry, don't you worry. बताओ फटाफट से, सारी बातें एक तरफ और आप जवाब दीजिए सरकार, जवाब, जनता जवाब चाहती है, फटाफट से बताइएगा। सी ऑप्शन कह रहे हैं कई लोग, कई बोले तो 61% लोग सी ऑप्शन कह रहे हैं, और ये कई लोग कई हजार होंगे क्योंकि हम अभी छब्बीस हजार हैं जुड़ करके। देखिएगा अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर सिक्स की, <clears throat> अभी हम सिक्स पर ही हैं। Significant difference in Lev Vygotsky's and Jean Piaget's theory is about, यानी वाइगोत्स्की व जीन पियाजे के सिद्धांतों में मुख्य भेद, मुख्य अंतर क्या है, मुख्य भेद क्या है, मेन डिफरेंस क्या है, ये बहुत बार पूछा गया है मुख्य अंतर। क्यों? क्योंकि इनमें समानताएं बहुत सारी हैं। कई लोगों को लगता है ये बिल्कुल ऑपोजिट बात करते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। पियाजे वाइगोत्स्की दुश्मन नहीं थे, कंस्ट्रक्टिविस्ट थे, रचनावादी थे, दोनों ही बच्चे के एक्टिव रहने को सपोर्ट करते थे। तो अगर हम बात करें इनमें <clears throat> सिमिलैरिटीज की, तो दोनों क्या है, एक स्कूल ऑफ साइकोलॉजी है कंस्ट्रक्टिविज्म, रचनावाद। चलो इस पे आएंगे, पहले आंसर को समझ लेते हैं, इस पे चर्चा करेंगे, समझना बहुत जरूरी है। तो वाइगोत्स्की की जब हम बात कर रहे हैं और पियाजे की बात कर रहे हैं, मुख्य अंतर पहचानना है। पहला ऑप्शन है constructive objective role of children in the process of meaning making. बिल्कुल सही बात है, दोनों मानते हैं कि अर्थ निर्माण में बच्चे का सक्रिय रहना बहुत जरूरी है। ट्रू, दोनों मानेंगे क्योंकि दोनों कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं, रचनावादी हैं, बच्चे की रचना करने पे, एक्टिव रहने पे फोकस्ड रहेंगे। ठीक है। बी ऑप्शन है अंडरस्टैंडिंग चिल्ड्रन एज एक्टिव और पैसिव बीइंग्स, यानी दोनों का ही मानना कि बच्चे निष्क्रिय हैं कि सक्रिय एक जैसा है, ये बात भी ठीक है, इसको देख के घबराना नहीं है आपने, ठीक है। इसका मतलब है कि दोनों एक तरह से देख रहे हैं बच्चे को।
कि वो एक्टिव देख रहे हैं, पैसिव देख रहे हैं, इन दोनों में से एक ही देख रहे हैं, तो ये लेकिन दोनों सही मानते हैं, सेम बात मानते हैं, ठीक बात है। सी ऑप्शन है the relationship between language and thought, यानी विचार और भाषा के बारे में जो उनका विचार है वो डिफरेंट है, कह सकते हैं। डी ऑप्शन है understanding that learning is a simple और कॉम्प्लेक्स प्रोसेस, यानी अधिगम कैसी प्रक्रिया है, ये दोनों सेम ही मानते हैं क्योंकि रचनावादी हैं, एक ही तरह से देख रहे हैं। लेकिन इनका जो रिलेशनशिप है, the relationship between language and thought, भाषा व चिंतन के बीच जो संबंध है इसको लेके दोनों अलग हैं, डिफरेंट हैं। ये एक जगह है जहां पे वो सबसे ज्यादा डिफरेंट है, अदरवाइज सोशल एक्सपीरियंस को पियाजे भी महत्व दे रहे हैं और वाइगोत्स्की भी, ठीक है। तो ये समझना जरूरी है कि इनके थॉट और लैंग्वेज को लेके डिफरेंसेस हैं। कैसे? पियाजे मानते हैं पहले थॉट आता है, बाद में लैंग्वेज आती है। वाइगोत्स्की मानते हैं भाषा और विचार, लैंग्वेज और थॉट साथ साथ जाते हैं पैरेलली, एक टाइम के बाद जाके मिल जाते हैं। ये मेन मुख्य अंतर है। अब थोड़ा सा रचनावाद को दो मिनट दे दीजिए, क्योंकि अगर आप ये समझ लेते हैं, एक सेट भी अगर आपने ठीक से समझ लिया ना, आपके नंबर कोई रोक नहीं सकता। रचनावाद यानी एनसीएफ, इसी पे बेस्ड है एनसीएफ 2005। अभी 2022 को लेके भी दुखी हैं लोग कि एनसीएफ, ये दिल तो नहीं बन गया, इतनी बढ़िया ड्राइंग मेरी थी नहीं, बट <laughs> ये इतना, क्योंकि इतने हमने ताजमहल पे दिल बने हुए देख लिए देख लिए तो अब तो नॉर्मल डायग्राम भी हमें ऐसा ही दिखता है। एक मिनट रुको, शिवानी कुमारी कुछ पूछ रही हैं। मैंने डी सजेस्टोपीडिया गूगल किया था मैम, एग्जैक्ट समझ नहीं आया इसलिए पूछा था। इंग्लिश पैसेज बहुत टाइम टेकिंग हो जा रहा है, हाउ टू मैनेज, प्रैक्टिस करके और थोड़ा सा सोचो कि उसमें अगर दो चार गलतियां हो रही हैं हो जाने दो, ये देखो कि इसको स्मार्टली कैसे सॉल्व करूं अभी। और बात रही डी सजेस्टोपीडिया, हाँ मैं एक बार देख लूंगी इसको, दिमाग से निकल गया, अच्छा हुआ आपने पूछ लिया। मैं मजाक में कहती हूँ कोई चीज़ दिल पे मत ले जाया करो शिवानी, है ना। अगर मैं कह रही थी ना कि थोड़ा सा आप भी देख लेना, अगर देख के किया है फिर तो कोई बात ही नहीं है। देखो अगर हम बात करें कंस्ट्रक्टिविज्म की तो एनसीएफ भी इस पे बेस्ड है, और कंस्ट्रक्टिविस्ट या कंस्ट्रक्टिविज्म रचनावाद क्या मानता है, टीचर क्या है, फैसिलिटेटर है। टीचर आपके दिमाग में ज्ञान नहीं भर देगा, ज्ञान की रचना हम स्वयं कर सकते हैं, ऐसा रचनावाद कहता है। टीचर एज अ फैसिलिटेटर यानी सुविधादाता है शिक्षक, यानी वो माहौल क्रिएट करने वाला व्यक्ति है जिससे इंटरेस्ट आपका डेवलप हो जाए, जहां दिक्कत हो आपको वहां वो हो, सुविधादाता है शिक्षक। एनसीएफ 2022 को लेकर के अभी हम एनसीएफ 2022 नहीं कर रहे हैं क्योंकि किसी को नहीं पता आएगा भी या नहीं, और बहुत कम चांसेस हैं क्या है, फिर भी एक शिफ्ट पे रिस्क ले लेंगे, जैसे ही पहली शिफ्ट होगी हमें पता चल जाएगा एनसीएफ से क्वेश्चन अगर 2022 से आ रहे होंगे तो उसको कर लेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि 2022 पूछा जाएगा, बट पता इनका कुछ नहीं है। एनईपी पे भी इन्होंने क्वेश्चन पिछली बार भर भर के पूछे थे, बट एनईपी को आए हुए टाइम हो गया था उस टाइम तक। ठीक है जी, चलिए मैम प्लीज मेरा नाम ले लीजिए, सबरीन नाम ले लिया आपका, और आप सत्ताईस हजार लोग जुड़े हुए हैं, दस हजार लोगों ने लाइक किया, आप लाइक कर दीजिए इसी बात पे। खैर छोड़िए, लाइक वाइक होता रहेगा। आते हैं किस पे, कंस्ट्रक्टिविज्म ये मानता है कि बच्चे जो हैं वो एक्टिव बिल्डर्स ऑफ नॉलेज हैं, एक्टिव कंस्ट्रक्टर्स हैं या बिल्डर्स ऑफ नॉलेज हैं, यानी बच्चे ज्ञान के सक्रिय निर्माता हैं, ऑफ नॉलेज यानी ज्ञान के सक्रिय निर्माता हैं।
ठीक है जी, दोनों मानते हैं, पियाजे भी वाइगोत्स्की। पियाजे मानते हैं एक्टिविटी करके सीख रहे हैं फिजिकल वर्ल्ड के साथ, वाइगोत्स्की मान रहे हैं सोसाइटी के साथ। जो मुख्य अंतर है वो थॉट और लैंग्वेज में है। दो मिनट लग जाएंगे, don't worry. Thought and language यानी विचार और भाषा के बारे में क्या सोचते हैं ये दोनों, वो इनका विचार अलग है, इसीलिए दोनों एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। पियाजे जो है वो रेडिकल कंस्ट्रक्टिविस्ट हैं, वाइगोत्स्की सोशियो यानी सामाजिक रचनावादी हैं, कि वो समाज पे ज्यादा फोकस कर रहे हैं। प्रॉब्लम आएगी इरम आपको, या तो आप सीबीएसई जाके कुछ करने की कोशिश कीजिए, अदरवाइज दोबारा पेपर दीजिए, क्योंकि अगर आप माता पिता के नाम में गलती कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है इस चीज को इग्नोर मुश्किल ही किया जाएगा। विचार और भाषा, विचार एवं भाषा, तो इसमें पियाजे का ये मानना है कि विचार ना केवल पहले आता है, यानी थॉट लैंग्वेज से पहले आएगा, यानी अगर आप इस पेन को देख रहे हैं तो आपके दिमाग में विचार आया होगा। अगर बच्चा आपको देख रहा है छोटा, एक छह महीने एक साल का बच्चा भी, तो उसके दिमाग में कुछ तो विचार होगा आपको देख करके। बाद में भाषा आती है, बोलना हम बाद में सीखते हैं कि ये पेन है, पी फॉर पेन, लैंग्वेज बाद में सीखते हैं, थॉट तो पहले आ जाता है, और ये थॉट लैंग्वेज को डिसाइड करता है, डिटरमिन करता है। तो थॉट ना केवल प्रोसीड करेगा, ना पहले आएगा, thought precedes the language but also determines it. भाषा आप बोलेंगे क्या, ये आप पहले सोचते हैं। कभी भी ट्राई कर लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा। अभी मैं बोल भी रही हूं तो मैं पहले अंदर सोच रही होंगी और फिर बोल पा रही होंगी, थॉट पहले आता है, ऐसा पियाजे कह रहे हैं। ये चीज होती इतनी तेजी से है बड़े होने के बाद कि हमें पता नहीं लगता कि हमने सोच के बोला है। तो थॉट से पहले नहीं आएगी लैंग्वेज, पहले थॉट आएगा फिर लैंग्वेज आएगी, ये पियाजे का मानना है। ठीक, वाइगोत्स्की क्या कह रहे हैं? वाइगोत्स्की कह रहे हैं थॉट और लैंग्वेज दोनों साथ साथ चल रहे हैं, पैरेलल, साथ साथ मतलब अलग अलग अपनी अपनी दुनिया में पैरेलल चल रहे हैं। ठीक, एक टाइम के बाद जाके एक दूसरे में मर्ज हो जाएंगे थॉट और लैंग्वेज, तीन साल के बाद या और भी समय लग जाता है कई बार। तो ये उल्टा नहीं कह रहे वाइगोत्स्की ने, ये कहीं नहीं कहा कि लैंग्वेज पहले आएगी थॉट बाद में, कि पियाजे का उल्टा कह रहे हूं, दुश्मनी थोड़ी है आपस में। बट पियाजे डिफरेंट बात कह रहे हैं लैंग्वेज और थॉट को लेकर, वाइगोत्स्की डिफरेंट बात कर रहे हैं, सिंपल सी बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सी ऑप्शन यहां सही था। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, वाइगोत्स्की बिलीव्ड दैट, वाइगोत्स्की का क्या मानना था ये बताइएगा, फटाफट से बताइए, वाइगोत्स्की का क्या मानना था ये पूछा है, जल्दी से बताइएगा। एक दिन इंग्लिश की भी क्लास ले, अरे लेंगे भाई, सारी क्लासेस लेंगे स्मृता, एक एक दिन करके, कहाँ कौन सी जल्दी है, हम जी ही आपके लिए रहे हैं। और बताइए, ग्यारह से पहले, क्योंकि वेस्ट बंगाल टेट भी है और आप में से कई लोग या बहुत सारे लोग भी होंगे कुछ तो जो दे रहे होंगे, तो सारी मैराथन CTET की हो जाएंगी, क्योंकि वो जिनका डब्ल्यू बी टेट है उनको भी हेल्प करेंगे और CTET वालों को तो ऑफकोर्स हेल्प करेंगी ही।
ठीक है बात या नहीं है? फटाफट से बताइएगा। सत्ताईस छह सौ दो, देखिए सी ऑप्शन 84%। क्या हुआ, ठंड लग रही है? ओके, अब तो वो वाला ऐड कर लो ना तुम, आ मेरी कमर है <laughs> मत करो तुम एक्सरसाइज। देखो एक बार, लेव वाइगोत्स्की, निशा हमारे बीच आज फिर से आ चुकी हैं। <clears throat> लेव वाइगोत्स्की बिलीव्ड दैट, यानी लेव वाइगोत्स्की का विश्वास क्या था? पहला ऑप्शन है the main goal of education is filling students memories with facts. देखो रटने की बात ना पियाजे कहेंगे मेमोराइज करने की, ना वाइगोत्स्की। फैक्ट्स रटना नहीं है, नॉलेज को कंस्ट्रक्ट करना है सोसाइटी में इंटरेक्ट करके, सोसाइटी कल्चर लैंग्वेज का प्रयोग करके, ऐसा वाइगोत्स्की मानते हैं। ठीक है जी, कोई दिक्कत परेशानी दर्द समस्या अगर है तो बताइए, फटाफट से बता दीजिए। बहुत बढ़िया अनु चौबे। बी ऑप्शन है चिल्ड्रन लर्न प्राइमरी प्राइमरीली होगा by acting alone and discovering cognitive concepts. देखो एक्टिंग अलोन, वाइगोत्स्की तो समाज के बिना चलते ही नहीं है, कह रहे हैं सोसाइटी कल्चर और लैंग्वेज से सीख रहे हैं हम, ये तो गड़बड़ हो जाएगी। Learning is constructive as well as a collaborative process. हाँ, ग्रुप में सीखेंगे। कोलैब का मतलब क्या है? दो या दो से अधिक लोग जुड़ करके मिल करके सीख रहे हैं, सहयोग करके सीख रहे हैं। यही है वाइगोत्स्की जो नॉलेज के कंस्ट्रक्शन पे बल देते हैं जमाने के साथ सीखने में, आई मीन सबके साथ ग्रुप में सीखने में, peer learning, assistive learning, collaborative, cooperative, यानी सोसाइटी कल्चर लैंग्वेज, इनको ध्यान में रखना जब भी वाइगोत्स्की का क्वेश्चन सॉल्व करना हो। S C L, society language culture, ये तीन चीजों के बाहर इनका क्वेश्चन नहीं होता। अधिगम मुख्यतः तब होता है जब बच्चे किसी प्रतिक्रिया से कोई उद्दीपक जोड़ देते हैं, यानी स्टिमुलस और रिस्पॉन्स को जोड़ देते हैं। देखिए कंस्ट्रक्टिविज्म में स्टिमुलस रिस्पॉन्स का कोई महत्व नहीं है, ये बात व्यवहारवादी कहते हैं, जो अपने आप में एक अलग स्कूल ऑफ थॉट है, सीटेट के लिए महत्वपूर्ण नहीं है, आगे आप पढ़ेंगे जब आगे की तैयारी करेंगे। मैथ्स का नोट्स मिलेगा सरकार, मिलेगा। क्वेश्चन नंबर एट पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, क्योंकि आप ये मान के चलिए कि अब cdp हम बहुत दिन बाद प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चंस, तो आज वाले सेशन को पूरा डिटेल्ड रखेंगे ताकि आपके दिमाग में चीजें फिट हो जाएं। लॉरेंस कोहलबर्ग क्या कहते हैं, मतलब हम पढ़ेंगे, मैराथन करेंगे परसों, कल दूसरा सब्जेक्ट करेंगे, ऐसा नहीं है कई लोग दुखी हो जाएं। लॉरेंस कोहलबर्ग क्या कहते हैं, मॉरल डेवलपमेंट पे एक क्वेश्चन आता है, ये नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है इन्होंने, ठीक है, क्या सही है क्या गलत है, क्यों सही है क्यों गलत है, सारी बातें तमाम तरह की। मैम आप हेयर का कौन सा कट करवाई हैं? छोटी कुमारी ये पेपर में जरूर आएगा, अगर आपको नहीं पता लगा तो बता रही हूँ सीटेट में नंबर आएंगे नहीं, ठीक है ना, समझ पा रहे हो? देखो कोई तो डी सजेस्टोपीडिया बता रहे हैं, प्रीति मिश्रा बता रही हैं कि एक एप्लीकेशन है जिसमें पेडागॉजी को सजेशन मिलते हैं, गूगल पे डिटेल में दिया हुआ है। बहुत बढ़िया, ऐसी ही लर्निंग हम चाहते हैं, इसी को पीयर लर्निंग कहते हैं वाइगोत्स्की, कि एक व्यक्ति ने क्वेश्चन पूछा, उन्होंने कहा अच्छा मुझे समझ नहीं आ रहा, अब प्रिया या जो भी प्रीति इनका नाम है ये बता रही है कॉमेंट करके कि हाँ मुझे आगे बहन तू भी पढ़ ले। ये क्या हुआ, ये पीयर ट्यूटरिंग है जिसकी बात वाइगोत्स्की कर रहे हैं कि आप एक दूसरे से सीखते हैं। अभी मेरा नंबर भी नहीं आया, ठीक है, समझ गए, रियल लाइफ एग्जाम्पल। <laughs> देखिए मैं बिल्कुल, मुझे सच में नहीं पता है कौन सा हेयर कट है, मैंने उसको बोल दिया था भाई देख लो जो पहले का चल रहा हो उसी को ठीक, बस इंसान लगूं, ऐसा ना लगे कि मैं बस अभी मॉडलिंग के लिए जा रही हूँ, नहीं तो आजकल ये भी कल्चर है। तो वो कर दिया होगा जो भी उन्होंने सेलो वालों ने, मुझे बिल्कुल नहीं आइडिया। लॉरेंस कोहलबर्ग के विषय में कौन सा विकल्प सही है? पहला ऑप्शन है did not refer to Piaget's theory of moral development, यानी पियाजे के सिद्धांत को उद्धृत नहीं करते। रेफर तो किया है उन्होंने, इंस्पायर्ड तो हैं वो, लेकिन कॉपी नहीं किया है। तो ये बात आ, कह सकते हैं डिड नॉट रेफर, मतलब उन्होंने ये नहीं कहा कि वो पढ़ लो जाके पियाजे का सिद्धांत, बात तो ठीक है। फिर आता है B option, proposed six stages of moral development organised into two general levels. ये थ्री लेवल्स हैं, तीन स्तर हैं, दो स्तर नहीं है, छह स्टेजेस तो सही है, सिक्स स्टेजेस हैं, बात सही थी, लेकिन टू लेवल नहीं है, थ्री लेवल है। Conducted research on childrens by presenting them with a hypothetical situation, यानी हाइंस डिलेमा। उन्होंने जो रिसर्च की, उन्होंने बच्चों को हिंज की दुविधा की काल्पनिक स्थिति देकर शोध किया है, और हाइंस की dilemma one of the examples है। उन्होंने ऐसी बहुत सारी डिलेमा या दुविधाओं की कहानी बच्चों के सामने प्रस्तुत की थी जिससे बच्चे फंसे, जिससे वो मॉरल डिलेमा में आ जाएं, नैतिक दुविधा में आ जाएं कि ये करें कि वो करें, ये रास्ता लें कि वो रास्ता लें, है ना। उससे फिर वो निकल करके आए उस चीज को लेकर के। पंद्रह दिसंबर को पेपर है, टेन मार्क्स का है, एक क्लास ले लो या आशीर्वाद दे दो। रोशनी कह रही है अच्छा एस्टेट कब है? चलो मैं कोशिश करूंगी पंद्रह से पहले एक सेशन एनवीएस के लिए ले पाई तो, बाकी all the best, previous session आप देख के जाइएगा। और अगर एस्टेट का एग्जाम अगर थोड़ा सा दूर है तो एक सेशन उनके लिए भी ले लूंगी, बच्चे जो हैं हमारे ऐप में आपस में ही लड़ते रहते हैं, है ना। देखिएगा कि एस्टेट नहीं पढ़ा रहे हैं। D argues that morality in girls and boys progresses differently in the course of their cognitive development, यानी उनका मानना है कि संज्ञानात्मक विकास क्रम में लड़के और लड़कियों में नैतिकता का विकास भिन्न होता है। उन्होंने इस पर ध्यान ही नहीं दिया ना, उन्होंने इस पर ध्यान ही नहीं दिया। वो तो लड़कों से पूछना भैया तुम बता दो मॉरलिटी का तुम क्या सोच रहे हो, लड़कियां जाएं तेल लेने, मतलब ये जेंडर बायस थियोरी है। उन्होंने ये मान लिया कि जैसे लड़के सोचना वैसे ही सोच रही होंगी लड़कियां भी। तो उन्होंने बच्चों को हिंज की दुविधा की काल्पनिक स्थिति देके, हाइपोथेटिकल सिचुएशन देकर के रिसर्च की है कि अगर आपको ऐसी सिचुएशन में डाल दिया जाए तो किसको बचाएंगे, झूठ बोलेंगे, सच बोलेंगे, चोरी करना सही होगा गलत होगा आपके अनुसार। इस पे उनकी ये थियोरी बेस्ड है। Did not refer to Piaget's theory of moral development. अब इसको डिपेंड करता है कि देख कैसे रहे हैं। यहाँ पे रेफर का मतलब उन्होंने ये तो नहीं कहा कि जाके पियाजे की थियरी पढ़ लो, उन्होंने अपनी थियरी में पढ़ते समय, डेवलप करते समय शायद रेफर किया होगा, बट इसका मतलब यहाँ ये जा रहा है कि पियाजे की थियरी पढ़ लो, वो वाला सीन नहीं है। तो ये एग्जैक्ट नहीं बन रहा, इससे बेहतर ऑप्शन हमारे पास सी अवेलेबल है यहाँ, ठीक है। कॉपीड लिखा होता तो फिर तो पूरी तरह से गलत हो जाता। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा, ये क्या कहता है समझिएगा। अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की, ये कहता है इन अ प्रोग्रेसिव क्लासरूम, एक प्रगतिशील कक्षा कक्ष में। आज खूब कहानियां समझी हैं हमने बैच में, प्रोग्रेसिव क्लासरूम क्या है, क्या है, क्या है, क्या है, और पहले भी यूट्यूब पे भी किया है। जॉन डूई को याद कीजिए, ये बढ़ती हुई शिक्षा है जो आगे की तरफ लेके जाए, ठीक है ना। पूर्णिया से हैं आप पीजे, अच्छा चलिए ठीक है। आज मैं कमेंट्स कम ले रही हूँ, फोकस कीजिए, थोड़ा डिटेल डिस्कशन है, ध्यान दीजिए।
ये ज्यादा ना हीरो मत बनो तुम। देखो एक बार <laughs> देखो एक बार क्वेश्चन नंबर है नाइन, मतलब मुझे अधिकार नहीं है चैट का। देखो, आप प्रोग्रेसिव क्लासरूम यानी प्रगतिशील कक्षा में अध्यापक को क्या करना चाहिए? डांस करना चाहिए, क्या करना चाहिए? बच्चों को एक्टिव रखना चाहिए, इतना हमें पता है, है ना। देखते हैं, डेमोक्रेटिक होती है, सोशल होती है लर्निंग प्रोग्रेसिव एजुकेशन में, प्रेजेंट लाइफ के लिए होती है, एजुकेशन इज लाइफ इटसेल्फ कहा है प्रोग्रेसिव क्लासरूम्स ने। जॉन डुई ने लैब स्कूल्स खोले थे शिकागो में अपनी वाइफ के साथ मिलकर के, उसी को हम प्रोग्रेसिव एजुकेशन कह रहे हैं। ठीक, फर्स्ट ऑप्शन है always keep the class by being didactic, यानी उपदेशक होना चाहिए, नियंत्रण होना चाहिए कक्षा पे, डिडैक्टिक मैनर, टीचर सेंटर्ड नहीं, चाइल्ड सेंटर्ड होनी चाहिए, प्रोग्रेसिव क्लासरूम उसी को कहेंगे। बी ऑप्शन है give importance to learners previous knowledge and experience, यानी छात्रों के पूर्व ज्ञान व अनुभवों को महत्व देना। बिल्कुल सही बात है, जहां बच्चे की भले की बात हो रही होगी वो प्रोग्रेसिव एजुकेशन है, वो चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन है जहां बच्चा एक्टिव है। सी ऑप्शन है focus solely on extrinsic motivation, आंतरिक चाहिए भैया, बच्चा सेंटर में है तो इंटरनल मोटिवेशन आएगी ना। डी ऑप्शन है encourage learners to think critically, यानी बच्चा क्या है आलोचनात्मक तरीके से सोच पाए, लगभग कोई भी चीज उसके सामने आए तो हर पक्ष पे विचार कर पाए, जस्ट मान ना ले। किसी ने कह दिया दो हज़ार के नोट में चिप है, मान लिया जी हाँ होगी, आप कह रहे हैं तो होगी सरकार, है ना, ऐसा नहीं है। जानने की कोशिश करेंगे कि अगर कहा जा रहा है कि लेट्स लर्न से पढ़ के सीटेट हो जाएगा तो वो देखें हाँ काम की चीजें ही हो रही हैं, नोट्स और पेपर में जो क्वेश्चन आ रहे हैं बिल्कुल एक जैसे हैं। ये क्रिटिकल थिंकिंग होगी, इस पर जब आप विचार करेंगे, समझेंगे, जानेंगे। सेकंड और फोर्थ, सेकंड और फोर्थ कहाँ है भाई? यहाँ पे है। बाकी आपका जो थर्ड और फर्स्ट है वो गलत है ऑप्शन, तो B option is the right answer, दोनों का पेयर सही बनता है। अगर यही क्वेश्चन सीधे पूछ लेता ना तो आप लोग अभी जैसे अस्सी परसेंट लोग, सेवेंटी परसेंट लोग आंसर सही दे रहे थे, अभी नाइंटी प्लस हो जाता वो, ठीक है ना। वाह वाह, नितिन कह रहे हैं फिरदौस का सुपर चैट नहीं देखा, पोल वाली मैडम तो आ गई। मतलब सबको सबकी परवाह है, हैं सारे जमाने की परवाह है। आपको तीस हजार लोग जुड़े हुए हैं और आपको परवाह है कि फलाने का सुपर चैट नहीं आया है। इतना ध्यान खुद पे दे लो, पूरा पूरा ध्यान रहता है ना कहाँ क्या चल रहा है दुनिया में, किस कोने में। देखो एक बार क्वेश्चन नंबर टेन, सी ऑप्शन नाइन्टी परसेंट लोग देखेंगे। <clears throat> अगर हम बात कर रहे हैं सी ऑप्शन की तो समझते हैं क्या कहानी है। Assessment should be reported in such a manner, यानी मूल्यांकन को, अब ये असेसमेंट का हिंदी में मतलब आकलन होता है, इंग्लिश में मूल्यांकन का मतलब इवैल्यूएशन होता है। अगर ये इधर इवैल्यूएशन लिखा होता तो कई बार आंसर चेंज हो जाएगा, क्योंकि इवैल्यूएशन का पार्ट है असेसमेंट, यानी बच्चे को आकलन करना बच्चे का। और आकलन किसके लिए होगा? फीडबैक के लिए होगा, इंप्रूवमेंट के लिए होगा, बेहतरी के लिए होगा, जज करने के लिए, ठप्पा लगाने के लिए नहीं होगा। पहला ऑप्शन है it reflects what the student can not do, यानी वह कार्य जो विद्यार्थी नहीं कर सकता। तो कैन नॉट डू पे फोकस है या कैसे सीखता है इस पे फोकस रखेंगे। It specifies the student's performance in comparison to others, दूसरों से कंपेयर नहीं, बच्चे को खुद की ही पिछली परफॉर्मेंस से कंपेयर करना है, बाकी बच्चों से नहीं। शर्मा जी, वर्मा जी, गुप्ता जी की बेटी बेटा।